नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आज हम इस वीडियो में सब्जेक्ट को और अच्छी प्रकार से जानेंगे। आइए देखते हैं कैसे। बात करते हैं सब्जेक्ट के बारे में। सब्जेक्ट यानी किसी काम को करने वाला कर्ता, सिंगुलर भी हो सकता है और प्लूरल भी हो सकता है। सिंगुलर जब एक व्यक्ति वस्तु के बारे में बात की जाए, प्लूरल जब एक से ज़्यादा व्यक्ति वस्तु विशेष के बारे में बात की जाए। जैसे चाइल्ड बच्चा, एक बच्चा है तो सिंगुलर, चिल्ड्रन बच्चे एक से ज़्यादा है तो प्लूरल। बात करते हैं सब्जेक्ट को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं। किसी व्यक्ति का नाम या फिर pronoun he, she, they, I और यू। अब ये प्रोनाउन क्या होता है? मान लीजिए हमारे पास सब्जेक्ट है राम। राम के बारे में हमें कुछ लिखना है, जैसे Ram is this, Ram is that. तो हम बार बार राम का प्रयोग करते हैं या फिर हम राम का एक बार प्रयोग करने के बाद उसको ही से रिप्लेस कर देते हैं, जैसे he is this, he is that. ऐसा हमने क्यों किया? क्योंकि हमें बार बार सब्जेक्ट के नाम को लिखना अजीब लगता है, इसलिए हमने उसको ही से रिप्लेस कर दिया। अब यहाँ पर ही क्या है? ही ने रिप्लेस किया सब्जेक्ट को, यानी सब्जेक्ट की जगह पर यह प्रयोग हुआ। तो ऐसे वर्ड जो सब्जेक्ट की जगह पर आते हैं उन्हें कहते हैं प्रोनाउन। अब अगर बात करें सब्जेक्ट की, जैसे ही, हमें प्रयोग करना है वाज और वर हेल्पिंग वर्ब का, तो ही के साथ हमने वाज का प्रयोग कर दिया, सी के साथ हमने वाज का प्रयोग कर दिया, आई के साथ हमने वाज का प्रयोग कर दिया। क्यों किया? क्योंकि ये सभी सिंगुलर हैं। अगर हैज और हैव का प्रयोग करना हो, फिर ही के साथ हमने हैज का प्रयोग किया, सी के साथ हमने हैज का प्रयोग किया, आई के साथ हमने हैज का प्रयोग किया नहीं, यहाँ हैव का प्रयोग होता है। ऐसा क्यों? हमने तो कहा था आई तो सिंगुलर है। आई तो हमारे पास सिंगुलर है, लेकिन हैज, have, do और डज ये ऐसी हेल्पिंग वर्ब हैं जो सब्जेक्ट को सिंगुलर या प्लूरल की नज़र से नहीं देखती हैं। ये पहले देखती हैं वो फर्स्ट पर्सन है, सेकंड है या थर्ड पर्सन है। अब ये फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पर्सन क्या है, आइए जानते हैं इसके बारे में भी। हमने जाना था प्रोनाउन के बारे में। प्रोनाउन यानी ऐसे शब्द जो सब्जेक्ट की जगह पर आते हैं, जैसे ही, सी, आई, यू, दे, ये सभी कहलाते हैं प्रोनाउन। अब इनको डिवाइड करते हैं फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पर्सन में। सबसे पहले बात आती है फर्स्ट पर्सन के बारे में। फर्स्ट पर्सन यानी आई और वी।
जब हम खुद के बारे में बात करते हैं या फिर हमारे बारे में बात करते हैं तब होता है फर्स्ट पर्सन। सेकंड पर्सन जब हम सामने वाले के बारे में बात करते हैं, यू, आप। थर्ड पर्सन होता है जब हम किसी तीसरे व्यक्ति के बारे में बात करते हैं, जैसे ही, सी, वह। और अच्छी प्रकार से समझते हैं। मान लीजिए आप किसी मीटिंग में हैं तो आप खुद के बारे में जब बात कर रहे होते हैं तब होता है फर्स्ट पर्सन। जब हम सामने वाले के बारे में बात करते हैं, आप क्या करते हैं, कहाँ रहते हैं, वो होता है सेकंड पर्सन। जब हम किसी तीसरे व्यक्ति के बारे में बात कर रहे होते हैं तो उसे कहते हैं थर्ड पर्सन। शायद आपको फर्स्ट, सेकंड और थर्ड में डिफरेंस क्लियर हो गया हो। बात करें वाज वर के बारे में तो इन्होंने सब्जेक्ट में सबसे पहले क्या देखा कि वो सिंगुलर है या प्लूरल है, लेकिन हैज़, हैव और डू, डज, ये जो हेल्पिंग वर्ब हैं इन्होंने सबसे पहले ये देखा कि वो फर्स्ट पर्सन है या सेकंड पर्सन है। हेल्पिंग वर्ब हैव और डू ने चूज कर लिया फर्स्ट पर्सन को। जैसे फर्स्ट पर्सन होता कौन है? I, I have. First person we, we के साथ हैव. बारी आई हैज़ और डज की। इन्होंने चूज किया कि जब भी हमारे पास थर्ड पर्सन होगा और अगर वो सिंगुलर है तो हम उसके साथ लगेंगे, जैसे he has, she has. Has और डज अब भी डाउट में है, ये कहते हैं कि अगर थर्ड पर्सन हुआ और वो प्लूरल होता है तो हम उसका साथ नहीं देंगे। जैसे थर्ड पर्सन दे, दे क्या है हमारे पास? थर्ड पर्सन है, इसके साथ हैज़ नहीं लगता है, इसके साथ लगता है हैव, दे हैव. एक बार फिर से देखते हैं, हैव और डू ने चूज किया फर्स्ट पर्सन को कि हम लगेंगे फर्स्ट पर्सन के साथ। हैज़ और डज ने चूज किया थर्ड पर्सन को, अगर वो सिंगुलर है तो हैज़ लगाते हैं, डज लगाते हैं, अगर वो प्लूरल हो जाता है तो उसके साथ हैव का और डू का प्रयोग करते हैं। अब बारी आती है यू के बारे में जानने की। यू क्या है? सेकंड पर्सन। You singular भी होता है और प्लूरल भी, लेकिन जब बारी आती है इसके साथ किसी हेल्पिंग वर्ब को प्रयोग करने की तो हम यूज करते हैं उन हेल्पिंग वर्ब का जो प्लूरल के साथ प्रयोग होती है, क्योंकि यू का अर्थ होता है आप। आप एक व्यक्ति के बारे में भी बात कर सकता है या फिर आप लोग एक से ज़्यादा व्यक्ति के बारे में भी बात कर सकता है। आप बता नहीं सकते कि यू का प्रयोग सिंगुलर के लिए हुआ है या फिर प्लूरल के लिए, इसलिए हम यू के साथ हमेशा प्लूरल हेल्पिंग वर्ब का यूज करते हैं। ये सब था सब्जेक्ट और हेल्पिंग वर्ब के रिलेशन के बारे में। आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी।